Welcome back guys to another episode of Indian home styling. आज की वीडियो में मैं आपको zero budget home decor video दिखाने जा रही हूँ of my living room. Left में आप बिफोर फोटोज़ देख सकते हैं, राइट में मेकओवर फोटोज़ देख सकते हैं। ये ज़ीरो बजट वीडियो इसलिए है क्योंकि मैंने अपने existing home decor items use करे हैं to restyle redo a living room in a new station. ये गवर्नमेंट क्वार्टर है और मैंने कुछ भी नया आइटम नहीं लिया है। इसका मेकओवर मैंने पहले भी किया था पिछले station में, उसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। So let's get started. सबसे पहले यहाँ की एक स्टेटमेंट वॉल थी जिसमें कोई विंडोज़ नहीं है, उसमें मैंने दो कॉम्प्लीमेंटिंग शेड्स की पेंटिंग लगाई है। ये पेंटिंग्स मैं पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ अपने घर में। एंड हमें इस बार फर्नीचर जो मिला था वो न्यूट्रल शेड में था, तो उसके साथ मैंने डिसाइड किया पॉप ऑफ कलर ऐड करने के लिए कुशन कवर्स लगाऊँ। आपको मैं एक टेक्निक दिखाने जा रही हूँ कुशन कवर्स के लिए। ये वैसे हैंड क्राफ्टेड बहुत ही ब्यूटीफुल वेलवेट कुशन कवर्स हैं। सबसे पहले आप दो स्क्वायर जो बराबर साइज़ के हैं बड़े, उनको एक साथ प्लेस कीजिए ओवरलैप करते हुए, और पीछे वाले को थोड़ा उठा दीजिए। उसके आगे आप दो छोटे कुशन रखिए। ऐसा स्टाइल सोफे में एक पॉप ऑफ कलर तो ऐड करता ही है, प्लस उसमें एक डेफिनेशन ऐड कर देता है। इसी के ऑपोजिट मैंने सेम पैलेट का 3 सीटर रखा है, ऑल्दो मैं इस पर कवर चढ़ाना चाहती हूँ, but maybe next time some other station. इस सोफे पे मैंने 4 कुशन्स का सेटअप किया है। आप ध्यान से देखिए मैंने कैसे प्लेस कर रही हूँ। Guys, this adds the right kind of style to a very plain looking sofa. आप दूसरी तरफ थ्रो भी रख सकते हैं। इसी के ऊपर हमने एक floating shelf लगाया है, उस पर मैंने डाला है ऑयल कैनवस एंड साथ ही साथ कॉम्प्लीमेंटिंग कलर्स में एक फ्रेम। सबसे पहले ये फ्रेम और थोड़ा पर्सनलाइज टच देने के लिए एक photo of my father in law and my great grandfather in law. So they are in 3 different heights, आप देख सकते हैं। 3 फ्रेम्स रखने से it starts to look more balanced. थोड़े हाइट ऐड करने के लिए मैंने अपना गुड अर्थ का एक लैम्प प्लेस किया है because ये बहुत टॉल है। इसी के दूसरी साइड मैंने एक सेरेमिक का बहुत ही एजी सा पाइनएप्पल यूज़ किया है। And now to balance the overall height I have added a tall ZZ plant. आप देख सकते हैं together with sofa it's going so well. मेरा एक टिप ये है floating shelf के लिए कि आप इसमें पर्सनलाइज एलिमेंट्स ऐड करें या कोई collectibles या एंटीक्स जो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल हों, या फिर अगर आप उसमें कुछ pop of bright colours add करना चाहते हैं, make sure they are very complementing to each other because this becomes a conversation starter guys. Everyone who comes to a house, photo देख के ही बातें करनी शुरू कर देते हैं। एंड दूसरी तरफ जैसा कि मैंने कहा था, आप सोफे में थ्रो रख सकते हैं। Again a video on that is on my channel, जो मैं दिवाली पे जनरली करती हूँ, दुपट्टे का थ्रो बना देती हूँ। So that's it. इसी के साइड पे एक चौकी थी, चौकी के ऊपर मैंने दो अपने टॉल प्लांट्स प्लेस करे हैं। Cut to next day. Guys, ये कमरे की हालत बहुत ख़राब थी, प्लस छिपकली आ गई बीच में to <laughs> distract me. It's time to do the corner. Corner में सबसे पहले एक मैंने बहुत बड़ा प्लांटर लिया है। ये हमारे पास 2 मेटल प्लांटर्स हैं और मैंने अपना सबसे वैल्यूएबल, सबसे स्पेशल, सबसे बड़ा पाम प्लांट उसमें प्लांटर में डाल दिया है।
आप कोई भी अपना टॉल प्लांट यूज़ कर सकते हैं। रूल ऑफ थ्री यही कहता है, एक बड़ा प्लांट, उसके बाद एक मिडिल साइज़ का प्लांट और या फिर कोई मिडिल साइज़ का एलिमेंट या फिर any object that you'd like to put. That's what I generally do in corner. दो प्लांट स्टैंड्स हैं। एक प्लांट स्टैंड को तो मैंने इस लैम्प के लिए यूज़ किया है, ये मेरे पेरेंट्स ने गिफ्ट करी है, so that's the only new addition. इसी के साथ जो दो वन सीटर सोफे हैं उनके ऊपर मैंने अगेन ग्रीन कलर के ब्यूटीफुल से कुशन्स लगा दिए हैं। So on the right hand side मैंने अपना कॉर्नर टेबल यूज़ किया है। उसके ऊपर मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने दो स्टाइल्स किए हैं। नंबर वन जो ऊपर की लेयर पे किया है वो आप देख सकते हैं प्लांट, प्लांट स्टैंड और एक लैम्प का है। नीचे अगेन मैंने personalise family photo with lamp use किया है। So with the makeover it looks like this guys, with the light on during evenings it's perfect. ये एक ब्यूटीफुल एम्बियंस सेटिंग कर देता है। आप ये लैम्प देख सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल है। ये डेको कार्ड से है, it's a porcelain lamp. और ये मैं आपको कह रही थी मैंने प्लांट चेंज किया है, तो फाइनली मैंने मदर इन लॉ टंग लगा दिया है इधर, क्योंकि मैंने मनी प्लांट दूसरी तरफ यूज़ किया है। But it all blends in seamlessly. This is how the floating shelf looks in the night, in the evening, with the yellow warm light. I think personally और ज़्यादा बेहतर लगता है। This is the right corner चौकी का। इसमें जो मैंने रूल ऑफ थ्री फॉलो किया है, अभी मैंने थोड़ा और चेंज करके एक LED light यहाँ लगा दी है। So again that adds the right amount of elegance. ये तार जो आप देख रहे थे वो रेडियो की है, just to make sure I have those 80s music. मैंने कुशन्स में भी एक कुशन चेंज किया है, ये मेरा हैंड पेंटेड कुशन है। तो now it looks like this. I wanted to show you everything updated. I absolutely love the vibe of the living room now. ये बहुत ही ग्रीन फ्रेश वाइब है। प्लस मैंने इतने सारे प्लांट्स ऐड कर दिए हैं कि it looks like a mini jungle with the right amount of minimalism. This is how that corner table looks like guys. ये जीजी प्लांट अगेन मेरा 3-year old plant है। I am so thankful some of my plants are just going on since a very long time. तो आप कुछ टेबल पे ऐसा डेकोर कर सकते हैं। ये फैमिली पर्सनलाइज फ़ोटो है। सो अगेन इसको थोड़ा मैंने अपडेट दिया। I didn't have a tray but I had a jute mat, तो मैंने राउंड जूट मैट के ऊपर सारे कैंडल्स और ये सब प्लेस करें, जिससे again it's coming together. So the idea is to make everything put together. And that's it guys. Overall this is how my drawing room looks like. ये फ्रंट सोफ़ा था, इस पर आप देख सकते हैं मैंने एक ये बोल प्लेस किया है, तो साथ ही साथ कॉम्प्लीमेंटिंग शेड में मेरे पास कुशन कवर्स थे, मैंने वो लगा दिए हैं। और उसके साथ ये एक केन लैम्प है जो कि मेरी मम्मा का है when I was a child, so I place that. ये असम से लिया था उन्होंने, विद that money plant जो कि मैंने रिमूव करके उस कॉर्नर से इधर रख दिया है। So overall the house looks very inviting, very warm.
This is the front wall जो डाइनिंग रूम के साथ है। सो उस पर हमने हमारे फ़ोटो फ्रेम्स लगाए हैं guys. This was how it looked like before and this is how it looks like now. और आप वीडियो के बिगनिंग में भी देख सकते हैं मैंने सारे बिफोर आफ्टर लगाए हैं फॉर अ क्विक कंपैरिजन। मेरे सेंटर टेबल का डेकोर कुछ इस तरह है।
एक राउंड मिरर ट्रे पे मैंने एक कैंडल रखा है, एक कैंडल स्टैंड है along with the crystal piece. So mirror tray पे गाइस क्रिस्टल बहुत ब्यूटीफुली रिफ्लेक्ट करता है, लुक्स अमेजिंग। बीच में मैंने कैंडल स्टैंड रखा है और साइड पे दो बुक्स के ऊपर एक मनी प्लांट को स्टैक किया है। Again these are military books.
It's not very busy yet, it has the right amount of things put together everywhere. Morning के टाइम पे कुछ ऐसा लगता है जब there is no yellow lighting. ये मैंने आज सुबह ही खींचा है। सो that cushion आप देख सकते हैं वो मेरा हैंड पेंटेड है and I am so proud of it. So this is how it looks like, clean walls, not too much clutter. And I think that's one advice that I will give you when you're starting out to decorate your house.
Then don't clutter it. आप ढेर सारी Indian home decor inspired videos मेरे indian home styling playlist पे ढूंढ सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। If you like this video then like, comment, subscribe guys. See you next time.